HareKrishna. तो अभी हम भगवत गीता के दूसरे अध्याय के अंतर्गत श्लोक संख्या 36 पर विचार करेंगे। अवाच्यवादांश बहून् वदिष्यन्ति तवाहिता निन्दन्तस्तव सामर्थ्यं ततो दुःखतरं नु के। अब भगवान आ, अर्जुन को आ, युद्ध ना करने से होने वाले आ, एक बहुत बड़े दोष आ, का वर्णन कर रहे हैं। और ये बहुत बड़ा दोष क्या है? अवाच्यवादांश बहुन वदिष्यन्ति तवाहिता, तुम्हारे जो आ, क्या है अहितकारी, अहिता का मतलब है जो तुम्हारा अहित करना चाहते हैं, हैं जो ईर्ष्यालु हैं, हैं वे बहुत से आ, ऐसे वचन बोलेंगे जो नहीं बोलने चाहिए। अवाच्य वादांश, अवाच्य का मतलब है कि जो बोलने लायक नहीं है, हैं तो ऐसी बातें, हाँ, और वो बहुत सी बातें ऐसी बोलेंगे जो बोलने लायक नहीं है, हाँ कौन बोलेंगे? तब अहिता, तुम्हारे जो शत्रु हैं जो तुम्हारा अहित चाहते हैं। हुँ? इसके पहले भगवान ने चर्चा की थी महारथा, जो तुम्हारे प्रति आ, जो अच्छी भावना रखते हैं, तुम्हारे हितैषी हैं, वे महारथी, हाँ तो उनकी दृष्टि में तुम आ, नीचे हो जाओगे, उनकी दृष्टि में तुम आ, हल्के हो जाओगे, तुच्छ हो जाओगे, हाँ, और उनको बड़ी निराशा होगी। लेकिन इस श्लोक में भगवान अहिता की बात कर रहे हैं, जो अहितकारी हैं, जो हमेशा तुम्हारा अहित चाहते हैं, ईर्ष्यालु हैं, हाँ? निंदन्तस्तव सामर्थ्यम, तुम्हारे सामर्थ्य की निंदा करते हुए बहुत सी बातें बोलेंगे जो नहीं बोलनी चाहिए। ततो दुख तरम नु किम, तो इससे बढ़कर के और दुख क्या है? दुख तरम है, एक तो दुख होता है, दूसरा दुख तर, जो और ज़्यादा दुख है। तो भगवान के इससे बढ़कर के और दुख क्या हो सकता है? तो भगवान प्रश्न पूछ रहे हैं अर्जुन से। तो हम सुनेंगे प्रभुपाद तात्पर्य में क्या लिखते हैं। श्रील प्रभुपाद की जय। प्रारंभ में ही भगवान कृष्ण को अर्जुन के अयाचित दया भाव पर आश्चर्य हुआ था। हम्म। तो यहाँ प्रभुपाद क्या कह रहे हैं कि भगवान कृष्ण को अर्जुन के अयाचित दया भाव पर आश्चर्य हुआ था कि अर्जुन के अंदर दया की भावना है, लेकिन वो कैसी दया है? अयाचित। अयाचित का मतलब है कि जिसकी याचना हुई नहीं, वो दया नहीं मांग रहे हैं, वो तुमसे दया नहीं चाहते।
और तुम उनको दया हाँ हाँ दिखा रहे हो, तुम उनको हाँ उनके ऊपर दया कर रहे हो, हैं तो ये जो है आ, बहुत ही आ, एक प्रकार से आ, अपने लिए लज्जा की बात है, क्योंकि वे जो है अगर दया नहीं चाहते हो, तुम दया करते हो तो वे तुम्हारा और ज़्यादा अपमान करेंगे। हाँ तो भगवान को आश्चर्य हुआ था और उन्होंने इस दया भाव को अनार्योचित बताया था। तो ये अयाचित है, हाँ दया भाव तो अनार्योचित भी है, अनार्यों के लिए उचित है। जो आर्य हैं, हाँ, जो सभ्य हैं और जो आ, उन्नत हैं चेतना में, तो उनके लिए ऐसी दया करना उचित नहीं है। भगवान के लिए, आर्यों के लिए ऐसी दया करना उचित नहीं है। हैं जो आर्य होते हैं, उन्नत चेतना वाले होते हैं, तो उनके लिए ऐसी दया करना उचित नहीं है। हैं तो जो व्यक्ति हाँ किसी प्रकार के दंड की परवाह ना करके और अपराध ही अपराध करता जाता है, तो उसको दंड मिलना चाहिए। हाँ अगर आप दया करते हैं तो इसका अर्थ है वो गलत लगाएगा और आपको डरा हुआ मानेगा और अपने को सही मानेगा, अपनी गलती नहीं मानेगा। हाँ तो हाँ भगवान हाँ यहाँ पर इस अयाचित दया भाव को अनार्योचित बताते हैं कि ये आर्यों के लिए बिल्कुल उचित नहीं है। अब उन्होंने विस्तार से अर्जुन के तथाकथित दया भाव के विरुद्ध कहे गए अपने वचनों को सिद्ध कर दिया है। तो ये है सच्चाई। क्या है? ये है कि अर्जुन अगर इस प्रकार से दया करते हैं तो वे अर्जुन की बहुत निंदा करेंगे और क्या कहेंगे कि अब तुमको दया आ रही है, हुँ? अब तुमको जब हाँ हम हाँ, युद्ध में दिखाई दिए और हमारी शक्ति तुमने देख ली, तो अब तुम दया के बहाने अब तुम जो है हाँ युद्ध छोड़ रहे हो, हाँ दया का बहाना कर रहे हो, हाँ हाँ तो इस प्रकार से वो कहेंगे, हैं तो ये जो है कैसी बातें होंगी? अवाच्य, जो नहीं बोली जा सकती। तो यहाँ प्रभुपाद का तात्पर्य समाप्त हुआ और हम अब सुनेंगे श्री भगवान ने कहा में इस इस श्लोक की कैसे <clears throat> व्याख्या हुई है।
इस श्लोक में भगवान एक साधारण व्यक्ति के अज्ञान से निर्मित सिद्धांत को प्रस्तुत करते हुए इस बात पर जोर दे रहे हैं कि यदि अर्जुन इस सिद्धांत को भी स्वीकार कर लें तो भी उनका शोक करना उचित नहीं है। हम्म, क्षमा करना हाँ ये आ, इस श्लोक की व्याख्या नहीं है। इस श्लोक में भगवान अर्जुन के समक्ष छठवें दोष का वर्णन कर रहे हैं जो अर्जुन को प्राप्त होगा यदि अर्जुन युद्ध नहीं करेंगे। अभी तक भगवान पांच दोषों का वर्णन कर चुके हैं जो अर्जुन को युद्ध ना करने से प्राप्त होंगे। पहला क्या है? अर्जुन का स्वधर्म चला जाएगा। अगर अर्जुन युद्ध नहीं करेंगे अर्जुन का स्वधर्म चला जाएगा। दूसरा दोष क्या है? अर्जुन की कीर्ति चली जाएगी। तीसरा दोष क्या है? अर्जुन को पाप की प्राप्ति होगी। चौथा दोष, अर्जुन को कभी ना समाप्त होने वाली अपकीर्ति प्राप्त होगी। और पांचवा दोष, महारथियों की दृष्टि में अर्जुन का प्रभाव घट जाएगा। हम्म। तो आ, ये पांच दोष भगवान ने बताए हैं, लेकिन अब भगवान आ, कौन सा दोष बतला रहे हैं? हम्म, कि जो तुम्हारे शत्रु हैं ये बहुत ही आ, ना कहने लायक बातों को कह करके तुम्हारी निंदा करेंगे। हम्म, तो भगवान कह रहे हैं तुम्हारे शत्रु तुम्हारे विषय में बहुत सी ना कहने योग्य बातें कहेंगे। हम्म, तो ये सबसे बड़ा कष्टदायक। अब भगवान जो दोष बता रहे हैं ये सबसे ज़्यादा कष्टदायक है। युद्ध ना करने पर अर्जुन के शत्रुओं को कटु बातें बोलने का अवसर प्राप्त होगा। अर्जुन के जो शत्रु हैं वे हमेशा अवसर ढूंढते रहते हैं कि वे किस प्रकार अर्जुन तथा अन्य पांडवों के विषय में कटु बातें बोलें। क्यों? क्योंकि ये अहिता है, ये हमेशा कष्ट पहुंचाने की आ, ताक में रहते हैं। अर्जुन को और पांडवों को जितना अधिक हो सके आ, कष्ट पहुंचाने में ही ये सुख का अनुभव करते हैं। हम्म, चूँकि ये शत्रु सदैव पांडवों के विषय में कटु बातें बोलते रहते हैं, इसलिए अर्जुन के युद्ध न करने से उन्हें और भी अधिक कटु बातें बोलने का अवसर प्राप्त होगा। हम्म। अब कैसी कटु बातें बोलते थे ये शत्रु लोग? हाँ? देखिए दुर्योधन, दुर्योधन कैसे कटु बातें बोलता था। जिस समय छलपूर्वक दुर्योधन ने पांडवों को तथा द्रौपदी को जुए में जीत लिया, उस समय उसने विदुर जी को आज्ञा दी, विदुर तुम जाकर पांडवों की प्रियतमा सुंदरी द्रौपदी को शीघ्र ले आओ। वो अभागिनी यहाँ आकर हमारे महल में झाड़ू लगाए और दासियों के साथ रहे। तो देखो कितना इसने दुर्योधन ने उल्टी बातें बोली हैं।
और जबकि पांडव लोग जो है हमेशा इनके साथ सहयोग करते रहे, इनके साथ मित्रता का निर्वाह करते रहे और इनकी रक्षा भी की, हाँ, इनके जीवन की भी रक्षा की पांडवों ने, हाँ, और अनेक लड़ाइयों में हाँ, जो भी जीत करके लाए धन संपत्ति सब इनको देते रहे। और ये दुष्ट दुर्योधन जो है इतना अहितकारी है हाँ, कि द्रौपदी के लिए हाँ, कैसा बोल रहा है, अभागिनी, वो अभागिनी यहाँ आकर हमारे महल में झाड़ू लगाए और हमारी दासियों के साथ रहे। जबकि द्रौपदी जो है महारानी है, हाँ, अभी तो युधिष्ठिर महाराज ने राजसूय यज्ञ किया और इंद्रप्रस्थ के राजा हैं और संपूर्ण विश्व में इनका चारों दिशाओं में हाँ इनका प्रशासन हाँ, स्थापित हो चुका है हाँ और हाँ ऐसे महारानी द्रौपदी के लिए वो क्या बोल रहा है दुर्योधन, अभागिनी, वो अभागिनी यहाँ कर हमारे महल में झाड़ू लगाए और दासियों के साथ रहे। जब विदुर जी ने दुर्योधन की इस बात का विरोध किया तो उसने अपने भाई दुशासन को आज्ञा दी कि वो बलपूर्वक द्रौपदी को भरी सभा में पकड़ लाए। इतना जो है ना गलत शब्द उसने बोले हैं। तो यहाँ पर भगवान कह रहे हैं अवाच्यवादान, जो ना बोले जाए, जो ना बोलने लायक हो, ऐसी बातें ये बोलेंगे। दुर्योधन के ये शब्द अत्यंत कटु थे न? अब दुशासन ने क्या बोला? जिस समय दुशासन को दुर्योधन की आज्ञा प्राप्त हुई तो वह द्रौपदी के निकट जाकर इस प्रकार कटु शब्द बोला, krishna चल, तुझे हमने जीत लिया है, अब लज्जा छोड़कर दुर्योधन को देख। सुंदरी हमने तुझे पा लिया है, अब सभा में चल और कौरवों की सेवा कर। हाँ, दुशासन ने कितने गलत शब्द बोले। हम्म। जब द्रौपदी ने अत्यंत दुख के साथ इस बात का विरोध किया तो दुशासन ने द्रौपदी की बात पर कुछ ध्यान न देकर केशों को और भी जोर से पकड़ा। द्रौपदी के केशों को और जोर से पकड़ा और बोला, द्रुपद की बेटी, तू रजस्वला हो या एक वस्त्रा, भले ही तू नंगी हो, हमने तुझे जुए में जीता है, तू हमारी दासी है, अब तुझे नीच स्त्रियों के समान हमारी दासियों में रहना पड़ेगा। है? तो दुशासन कितने जो है, है गलत शब्द बोल रहा है द्रौपदी के लिए। ऐसा कहकर वो द्रौपदी को भरी सभा में घसीट लाया और ओ दासी ओ दासी कहकर ठठाकर हंसने लगा। उस समय पांडवों को जैसा दुख हुआ वैसा संपूर्ण राज्य के छिन जाने पर भी नहीं हुआ था। महाभारत युद्ध में जब भीमसेन ने दुशासन को पराजित करके तथा उसे पटक करके पूछा कि उसने किस हाथ से द्रौपदी के पवित्र केशों को खींचा था। हम्म? देखिए उस समय भी जब भीमसेन ने हाँ, उसको पटक दिया और अब मरने वाला है, उस समय भी वो हाँ कटु बातें ही बोल रहा है, हा? तो भीमसेन ने पूछा कि किस हाथ से द्रौपदी के पवित्र केशों को खींचा था? तो उस समय मरते हुए भी उस दुष्ट ने बड़े आवेश के साथ कहा, भीमसेन, उस समय जबकि प्रधान प्रधान कौरव सभी सभासद और तुम लोग भी बैठे बैठे देख रहे थे, मैंने इसी दाहिने हाथ से द्रौपदी के केश खींचे थे। <laughs> इतना हाँ अभी मृत्यु के निकट है तो भी ऐसी बात सुनकर भीमसेन ने क्रोधपूर्वक उसकी दाहिनी भुजा उखाड़ ली। हम्म, दाहिनी भुजा काटी नहीं, काटने में तो इतना कष्ट नहीं होगा, उखाड़ा, भुजा को उखाड़ना, है, दाहिनी भुजा उखाड़ ली, उसका वध कर दिया, है ना। तो ये जो है मतलब ऐसे शत्रु हैं जो कि हाँ इनकी सीमा नहीं है कि कितनी गलत बात और कितनी कटु बात ये लोग बोलते हैं, हाँ? अब कर्ण ने भी कैसी बातें बोली, जिस समय दुशासन भरी सभा में द्रौपदी का अपमान कर रहा था, उस समय कर्ण प्रसन्नता से दुशासन के व्यवहार का समर्थन कर रहा था। उस समय दुर्योधन के एक भाई विकर्ण ने धर्म पर विचार करते हुए द्रौपदी के पक्ष में दुशासन का विरोध किया। अब कर्ण धर्म, विकर्ण धर्मात्मा थे, सौ भाइयों में एक विकर्ण थे जो धर्मात्मा थे, तो उन्होंने विरोध किया, हाँ, दुशासन का, द्रौपदी के पक्ष में बोला, तो कर्ण ने उसे छोटा समझकर डांट दिया और चुप करा दिया और इस प्रकार के कटु शब्द कहे, द्रौपदी पांच पतियों की स्त्री होने के कारण हाँ वेश्या है, इसलिए मेरी समझ से इसे एक वस्त्रा या वस्त्रहीना होने पर भी सभा में लाना अनुचित नहीं है। जो कि महारानी द्रौपदी को इस प्रकार कर्ण बोलता है कि चाहे वस्त्र रहित हो, द्रौपदी को सभा में लाना अनुचित नहीं है। फिर उसने दुशासन की ओर देखकर कहा, दुशासन, विकर्ण की बातों पर मत ध्यान दो और द्रौपदी व पांडवों के सारे वस्त्र उतार लो। कर्ण के ये शब्द बहुत कटु थे, बहुत कटु थे। इसलिए जब कर्ण अर्जुन के साथ युद्ध कर रहा था और कर्ण के रथ का पहिया जब जमीन में धंस गया और तब कर्ण जो है बड़ी धर्म की बातें बताने लगा अर्जुन को कि अर्जुन तुम तो बड़े धर्मात्मा हो, इस समय मेरा पहिया जमीन में फंसा हुआ है, मैं जमीन से पहिए को निकाल रहा हूँ, ऐसे में तुम्हें युद्ध नहीं करना चाहिए, ऐसे में तुम्हें मेरे ऊपर प्रहार नहीं करना चाहिए। तो बड़ा धर्म को याद कर रहा है। तो श्री कृष्ण फिर उस समय कर्ण को डांटते हुए बोले कि जो दुष्ट लोग होते हैं उनको उसी समय धर्म की याद आती है जब हाँ जब वे कष्ट में होते हैं। लेकिन कर्ण, जिस समय द्रौपदी को तुमने ऐसे हाँ कटु वचन जब बोले थे उस समय तुम्हें धर्म की बात याद नहीं आई थी, उस समय तुम्हें धर्म की याद नहीं आई। तो श्री कृष्ण ने हाँ कर्ण को याद दिलाया कि तुमने जब द्रौपदी को इतने गलत बातें बोली थी उस समय तुम्हें धर्म की याद नहीं आई थी। तो श्री कृष्ण ही उत्तर दे सकते थे कर्ण को, अर्जुन के पास उत्तर नहीं था। अर्जुन भूल जाते हैं, हाँ?
तो अर्जुन में ये भूलने की आदत है, श्री कृष्ण भूलने की आदत नहीं है। श्री कृष्ण बहुत, हाँ, हाँ, उसको जो है सुना करके, कर्ण को सुना करके, हाँ, उसको लज्जित करते हुए कर्ण को उसी की बात याद दिलाते हैं कि तू जो है इतना दुष्ट है, हाँ, जब तूने अधर्म किए और कई प्रकार के अधर्म किए, उस समय जो है तूने सोचा नहीं कि तू अधर्म कर रहा है, लेकिन अर्जुन को जो है तू बोल रहा है कि, आ, कि ये अधर्म है कि तेरे ऊपर वो प्रहार अगर करें। लेकिन ऐसे में जो योद्धा लोग होते हैं अपने शत्रु पर प्रहार करके और शत्रु का वध करके यश प्राप्त करते हैं। श्री कृष्ण ने कहा है कि इसमें कोई अधर्म नहीं है, है? युद्ध के बीच में अगर कुछ ऐसी स्थिति हो जाए तो शत्रु को छोड़ा नहीं जाता। अर्जुन अगर चाहते तो भीष्म हैं, द्रोण हैं, ये तो इनकी भावना तो अच्छी है, तो अर्जुन ऐसे स्थिति में हाँ, अगर चाहें तो ऐसे महानुभाव को ना मारें तो वो उनकी इच्छा है। लेकिन जो दुष्ट जिसने कटु व्यवहार किया और कटु शब्दों का प्रयोग किया, तो ऐसे में हाँ, जो वीर योद्धा होते हैं ये शत्रु को कभी नहीं छोड़ते हैं। तो श्री कृष्ण ने धर्म की बात समझाई। उस समय कर्ण फिर चुप हो गया। हाँ। तो फिर दूसरी पंक्ति में भगवान कहते हैं निंदन्तस्तव सामर्थ्यम ततो दुखतरम नु किम, अर्थात तुम्हारे शत्रु तुम्हारी सामर्थ्य की निंदा करेंगे, इससे बढ़कर दुख और क्या हो सकता है। तो यहाँ पर भगवान अर्जुन से कहना चाहते हैं कि अर्जुन जिन शत्रुओं को अपना स्वजन मानकर दया कर रहे हैं, वे शत्रु अर्जुन की दया प्राप्त नहीं करना चाहते हैं, वास्तव में वे मरना चाहते हैं। इसीलिए यदि अर्जुन युद्ध नहीं करेंगे तथा उन पर दया करेंगे तो वे अर्जुन के सामर्थ्य की निंदा करेंगे। इस उपदेश से भगवान अर्जुन को हाँ, उस घटना की याद दिला रहे हैं जो अभी पिछले दिन ही घटित हुई है। दुर्योधन ने शकुनि के पुत्र उलूक को दूत बनाकर श्री कृष्ण तथा पांडवों के लिए अपना संदेश भेजा। हम्म, पिछले दिन ही, हाँ, आज का दिन तो युद्ध प्रारंभ हो रहा है, तो पिछले दिन ही दुर्योधन ने शकुनी के पुत्र उलूक को अपना दूत बनाया था। तो शकुनी का पुत्र हाँ, उलूक, ये दुर्योधन का भाई लगेगा क्योंकि शकुनी मामा है। तो उलूक को दूत बना करके श्री कृष्ण और पांडवों के लिए अपना संदेश भेजा, जिसमें उसने श्री कृष्ण और पांडवों के सामर्थ्य की खूब निंदा की। हाँ, तो उलूक ने श्री कृष्ण को दुर्योधन का संदेश सुनाया, कृष्ण तुम अपनी और पांडवों की रक्षा करने के लिए युद्ध करो।
इस प्रकार से दुर्योधन ने संदेश भेजा। हाँ, अब ये श्री कृष्ण को कह रहा है युद्ध करो, लेकिन उसको पता है कि श्री कृष्ण युद्ध नहीं करेंगे। हाँ, लेकिन दुर्योधन कह रहा है कि तुम अपनी और पांडवों की रक्षा करने के लिए युद्ध करो। तुमने माया से सभा में जो भयंकर रूप धारण किया था वैसा ही फिर धारण करके हम पर चढ़ाई करो। <laughs> तो जिस समय श्री कृष्ण ने अपना भयानक रूप दिखाया था तो उस समय अर्जुन देख भी नहीं सका, उसकी आंखें चकाचौंध हो गई। हाँ, तो उस समय कर्ण है, दुर्योधन है, ये सब जो है बहुत भयभीत हो गए थे। हैं, और श्री कृष्ण ने उस समय हाँ, कुछ इनका अनिष्ट नहीं किया, तो फिर इनका दिमाग जो है फिर उल्टा हो गया और फिर सोचने लगे कि श्री कृष्ण ने जो रूप दिखाया था वो तो जो है किसी काम का नहीं है, वो तो केवल डराने के लिए दिखाया, लेकिन कुछ कर नहीं सके। तो ये दुष्ट लोग जो है श्री कृष्ण की दया को नहीं समझे कि श्री कृष्ण ने दया करके ही हाँ इनका अनिष्ट नहीं किया, और नहीं तो श्री कृष्ण चाहते तो इनका वध कर देते उसी समय, या इनको बांध करके पांडवों के आ, <clears throat> सुपुर्द कर देते। लेकिन चूंकि श्री कृष्ण ने कुछ नहीं किया तो ये दुष्ट अपने तरह ही आ, सोचते हैं कि आ, जैसे ये लोग दुष्ट हैं तो उसी प्रकार से श्री कृष्ण भी आ, हैं, लेकिन उनके पास शक्ति नहीं थी कुछ करने की, इसलिए नहीं कर पाए। तो अभी क्या दुर्योधन ने संदेश भेजा है कि श्री कृष्ण ने माया से सभा में जो भयंकर रूप धारण किया था वैसा ही धारण करके हाँ दुर्योधन के ऊपर चढ़ाई करें। फिर उसने क्या संदेश भेजा कि श्री कृष्ण इंद्रजाल, माया अथवा कपट भयजनक तो होते हैं, किंतु जो रण में शस्त्र धारण किए हैं उनका वे कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। तुमने जो कहा था कि रणभूमि में धृतराष्ट्र के पुत्रों को मरवाकर पांडवों को उनका राज्य दिलवाऊंगा, सो तुम्हारा ये संदेश भी संजय ने मुझे सुना दिया था। अब तुम सत्य प्रतिज्ञ होकर पांडवों के लिए पराक्रम पूर्वक कमर कसकर युद्ध करो। कृष्ण को <laughs> इस प्रकार से हैं चुनौती दे रहा है। हम भी तुम्हारा पौरुष देखें, संसार में अकस्मात ही तुम्हारा बड़ा यश फैल गया है, किंतु मुझे आज मालूम हुआ कि जिन लोगों ने तुम्हें सिर पर चढ़ा रखा है वे वास्तव में पुरुष नहीं हैं। तुम कंस के एक सेवक ही तो हो। <laughs> तुम कंस के एक सेवक ही तो हो। मेरे जैसे राजा महाराजाओं को तो तुम्हारे साथ युद्ध करने के लिए संग्राम भूमि में आना भी उचित नहीं है। <laughs> इतना दुष्ट है। इन बातों से पता चलता है कि मूर्ख दुर्योधन जब तक मार डाला नहीं जाएगा तब तक वो श्री कृष्ण के सामर्थ्य की निंदा करता ही रहेगा ना। फिर दुर्योधन ने और संदेश भेजा। हाँ तो उलूक ने अब युधिष्ठिर को हाँ बोला, क्या बोला? हाँ राजन, यद्यपि तुम बड़े धार्मिक कहे जाते हो, परंतु तुम्हारा मन सदा अधर्म में लगा रहता है। हम्म, युधिष्ठिर महाराज इतने धर्म के जो है विचार करने वाले, इतने एक एक कदम फूक फूक के रखते हैं, और वो जो है दुर्योधन ऐसे बोल रहा है। हम्म, तुमने दुनिया को ठगने के लिए ही वेदाभ्यास और शांति का ढोंग बना रखा है। तुम ये पाखंड छोड़कर युद्ध करो। तुम्हारी माता वर्षों से दुख भोग रही है। हाँ? दुर्योधन ऐसा बोल रहा है कि तुम्हारी माता वर्षों से दुख भोग रही है, हा? हमारे कारण हम तुम्हारी माता को दुख दे रहे हैं, हा? तो तुम तो अपनी शक्ति दिखाओ कुछ है। इस प्रकार से दुर्योधन बोल रहा है, तुम्हारी माता वर्षों से दुख भोग रही है, उसके आँसू पोंछो और संग्राम में हम शत्रुओं को परास्त करो। तुमने हमसे पाँच गाँव मांगे थे, किंतु ये सोचकर कि किसी प्रकार पांडवों को कुपित करके उनसे युद्ध करें, हमने तुम्हारी मांग हाँ, मंजूर नहीं की है। हाँ? हम तुमको क्रोध दिलाना चाहते, तुमको गुस्सा आता ही नहीं। हाँ? <laughs> हाँ? तुम्हारे लिए ही मैंने दुष्ट विदुर को त्यागा था। तो विदुर जी को भी बोला दुष्ट विदुर को त्यागा था। हाँ? मैंने तुम्हें लाक्षागृह में जलाने का प्रयत्न किया था। इस बात को याद करके तो एक बार युद्ध कर लो, इस प्रकार से बोल रहा है। तुम राज्यहरण, वनवास और द्रौपदी के उत्पीड़न की बात याद करके एक बार युद्ध तो करो। इस प्रकार से दुर्योधन हाँ कितने कटु वचन सुना रहा है कि हमने ये किया तुम्हारे सामने, ये किया तुम्हारे साथ, द्रौपदी का अपमान किया, हाँ याद करो और इस प्रकार से युद्ध करो, है ना। इसके बाद दुर्योधन ने भीमसेन के सामर्थ्य की निंदा की। तो भीमसेन के लिए दुर्योधन ने संदेश भेजा। तो उलूक ने दुर्योधन को, भीमसेन को दुर्योधन का संदेश सुनाया। भीमसेन, तुम तो बिना मूछों के मर्द हो, बहुत भोजन करने वाले हो, अज्ञान की मूर्ति हो। सामर्थ्य ना होने पर भी तुमने जो ऐसी प्रतिज्ञा की थी कि तुम दुशासन का रक्त पियोगे तो उसे मिथ्या मत कर देना। हम्म, तो भीमसेन को किस तरह से बोल रहा है, हा? बहुत गलत बातें बोल रहा है। यदि शक्ति रखते हो तो दुशासन का खून पीना, इस प्रकार से। और तुमने जो कहा था कि मैं रणभूमि में एक साथ सब धृतराष्ट्र पुत्रों को मार डालूँगा, सो उसका समय भी अब आ गया है। हम्म, ये भी करके दिखाओ, हम सौ भाइयों को मार के दिखाओ। <laughs> इतने जो है दुष्ट हैं, है ना। इसके बाद अर्जुन के सामर्थ्य की निंदा, दुर्योधन ने हाँ, संदेश भेजा उलूक को, उलूक के हाथों। उलूक ने अर्जुन को दुर्योधन का संदेश सुनाया। अर्जुन, तुमने krishna और अपने भाइयों के सहित संजय से जो गरज गरज कर बातें कही थी, अब उन्हें कर दिखाने का समय आ गया है। अब तो युद्ध करने से ही कोई काम बन सकता है, बातें बनाने से कुछ नहीं होगा।
<laughs> इतना गलत बोल रहा है, हैं? उस समय अर्जुन को कितना बुरा लगा था और अभी जो है अर्जुन फिर उनके ऊपर दया भाव कर रहे हैं। तो यही जो है जीव की जो है ये है भूलने की ये आदत है। हम्म। तो अर्जुन के लिए क्या बोला? मैं जानता हूँ कि krishna तुम्हारे सहायक हैं और तुम्हारे पास गांडीव धनुष भी है और तुम्हारे समान योद्धा भी कोई नहीं है। ये बात भी मुझसे छिपी नहीं है, किंतु लो ये जानकर भी मैं तुम्हारा राज्य छीन रहा हूँ। हम्म? पिछले तेरह वर्षों तक तुमने तो विलाप किया और हमने राज्य भोगा और हम हम खुश रहे। तुम रोते रहे और हम खुश रहे, हैं? अब आगे भी तुम्हें और तुम्हारे बंधु बांधवों को मार डालकर मैं ही राज्य शासन करूँगा। विराट नगर में मेरे ही कारण तुम्हें सिर पर वेणी बांधकर राजकन्या को नचाना पड़ा था। तुम जो है स्त्री का वेश धारण करके एक साल तक, हाँ, जो तुम काम करते रहे, सेवा करते रहे, राजा की कन्या को सिखाते रहे नृत्य करना, तो मेरे कारण है ना, तो मैंने तुमको इतना मतलब नीचा कर दिया। हाँ, मैं तुम्हारे या krishna के भय से राज्य नहीं दूँगा। मैं तुमसे नहीं डरता, ना krishna से डरता हूँ। अब तुम और krishna दोनों मिलकर हमारे साथ युद्ध कर लो। जिस समय मेरे अमोघ बाण छूटेंगे उस समय हजारों krishna और सैकड़ों अर्जुन दसों दिशाओं में भागते फिरेंगे। या तो हमें परास्त करके इस पृथ्वी का शासन करो, नहीं तो हमारे हाथ से तुम्हें इस पृथ्वी पर शयन करना होगा। जिस काम के लिए छत्राणी पुत्र उत्पन्न करती है उसका समय आ गया है। हमने तुम्हें जुए में हराया था, तुम्हारे सामने ही हम द्रौपदी को सभा में घसीट लाए थे। फिर हम ही ने बारह बारह वर्ष के लिए घर से निकालकर तुम्हें वन में रखा और एक वर्ष तक विराट के घर में रहकर उनकी गुलामी करने के लिए मजबूर किया। इस देश निकाले को याद करो, वनवास हाँ, के कष्ट को याद करो, द्रौपदी के क्लेशों को याद करके जरा मर्द बन जाओ। और krishna को साथ लेकर युद्ध के मैदान में आ जाओ। तुम बहुत बढ़ बढ़कर बातें बनाया करते हो, तो ये व्यर्थ की व्यर्थ की बकवास छोड़कर जरा पुरुषार्थ दिखाओ। एक एक शब्द उसका जो है तो सुई की तरह है, चुभने वाला है। अब जिस समय अर्जुन को दुर्योधन का संदेश प्राप्त हुआ था, उस समय अर्जुन ने दुर्योधन की चुनौती स्वीकार कर ली और युद्ध करने की प्रतिज्ञा भी कर ली थी। अभी इस घटना को बीते 24 घंटे भी नहीं हुए हैं, परंतु अर्जुन मोह में फंसकर ये सभी बातें भूल गए हैं। मोह ने अर्जुन के ज्ञान को ढक दिया है, परंतु श्री krishna संपूर्ण अज्ञान से परे हैं। श्री krishna अर्जुन को पिछली बातों की याद दिला रहे हैं, है ना। तो श्री krishna ही हैं, है, जो कि भूलते नहीं हैं। हाँ श्री कृष्ण प्रत्येक जीव के हृदय में परमात्मा रूप से वास करते हैं और जीव अगर भूल जाता है और श्री कृष्ण अगर आ, उसके ऊपर कृपा करते हैं तो उसकी रक्षा करते हैं और उसको आवश्यक स्मरण शक्ति प्रदान करते हैं। इसलिए श्री कृष्ण गीता के पंद्रहवें अध्याय के पंद्रहवें श्लोक में कहते हैं, मत्ता स्मृतिर ज्ञानम अपोहनम चा, कि मुझसे ही स्मृति और ज्ञान प्राप्त होते हैं। तो यहाँ पर भगवान ये कह रहे हैं कि तब अहिताहा, तुम्हारे ये अहितकारी हैं, ये अहितकारी हैं, है ना। तो इनको अपना स्वजन नहीं समझना हाँ, कि तुम इनको प्रसन्न करना चाहते हो, हाँ, तो तुम जितना इनको प्रसन्न करने की कोशिश करोगे तो उतना अधिक ये आ, अपना अधिकार समझेंगे, अपना अधिकार समझेंगे और तुम्हारा शोषण करेंगे। तो ये जो दुष्ट लोग होते हैं तो आ, इनको दंड अवश्य मिलना चाहिए। जो महान तपस्वी होते हैं तो अपनी तपस्या के द्वारा वे साप देते हैं ऐसे लोगों को और इनको दंड मिलता है। लेकिन जो क्षत्रिय हैं तो क्षत्रिय जो है अपने बल के द्वारा हाँ इनको दंड प्रदान करते हैं। इन ऐसे लोगों को दंड अवश्य मिलना चाहिए हाँ, और नहीं तो ये आ, अपना मुंह खोलते ही रहेंगे और जितने भी कटु हाँ, अधिक से अधिक जो कटु वचन हैं वो बोलते ही रहेंगे, हाँ, निंदा करते ही रहेंगे। निंदन्तस्तव सामर्थ्यम ततो दुखे तरम नु किम, तो तुम्हारे सामर्थ्य की निंदा करेंगे, है ना। तो अर्जुन को तो चाहिए कि अपने बाणों के द्वारा उनका मुंह तोड़ दें, हाँ, क्योंकि वे आ, सुनना नहीं चाहते हैं कोई बात। वो कहते हैं कि तुम अपना पुरुषार्थ दिखलाओ। अगर पुरुषार्थ नहीं दिखाएंगे अर्जुन तो वे जो है आ, इस प्रकार की निंदा करेंगे और कटु वचन बोलेंगे। हाँ? तो भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को आ, ये याद दिला रहे हैं कि अर्जुन ऐसा ना सोचें कि युद्ध ना करने से उनके संबंध इन लोगों के साथ अच्छे बनेंगे, इनके साथ संबंध कभी अच्छे नहीं बनेंगे। हाँ, ये लोग जो है तुम्हारे सामर्थ्य की निंदा ही करेंगे और कभी भी आ, तुम्हारे अंदर कोई गुण नहीं देखेंगे। धन्यवाद। हरे कृष्णा।